हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी kalakand barfi, और वो भी बिना किसी मेहनत, बिना किसी चाशनी और बिना किसी तेल के। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और सभी के साथ शेयर करना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं kalakand barfi. Kalakand barfi बनाने के लिए हम सबसे पहले कढ़ाई लेंगे। गैस का फ्लेम अभी हमने ऑफ ही रखा हुआ है। इसमें सबसे पहले एक कप मैश किया हुआ paneer डालेंगे। अब हम इसमें आधा कप किसी भी ब्रांड का milk powder डालेंगे। इसके साथ ही हम इसमें आधा कप घर का उबला हुआ दूध डालेंगे। अब हम इन तीनों चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिलाने के बाद अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर देंगे। इसे हम मीडियम टू हाई पर पकाएंगे और जैसे जैसे हम इसको पकाते जाएंगे ये गाढ़ा होता जाएगा। को हम लगातार चलाएंगे जब तक ये थिक फॉर्म में ना आ जाए। ऐसे कलाकंद बनाने से ये दानेदार बनती है और इसका टेस्ट बाज़ार से मिलने वाली कलाकंद से कई गुना ज़्यादा होता है। आप इसको एक बार घर में ज़रूर ट्राई करना। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि ये थिक फॉर्म में आ चुका है। अब हम इसमें इलायची का पाउडर डालेंगे। इसके साथ ही हम इसमें आधे कप से भी कम चीनी डालेंगे। आप इसमें मीठा अपने हिसाब से डाल सकते हो। आप इसमें मीठा थोड़ा कम ही डालें क्योंकि milk powder भी मीठा ही होता है। इसको लगातार चलाएंगे ताकि हमारी चीनी अच्छे से घुल जाए। कलाकंद बनाने के इस पूरे प्रोसेस को हमें मात्र पाँच मिनट का समय लगा है और आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि अब पूरा दूध सूख चुका है और ये कितनी थिक फॉर्म में आ चुका है। अब हम इसको और ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो जो ओवर कुक हो जाएगा। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको जमाने की तैयारी करेंगे। barfi को जमाने के लिए अब हम एक ट्रे या फिर घर की कोई थाली लेंगे। इसमें एक चम्मच तेल का डालकर इसको अच्छे से ग्रीस करेंगे। इसमें barfi का मिश्रण डालकर इसको सेट करेंगे। barfi को सजाने के लिए इसके ऊपर कटे हुए बादाम लगाएंगे। आप इस पर कटा हुआ पिस्ता भी लगा सकते हो। इनको थोड़ा सा प्रेस करेंगे। अब हम इस barfi को आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और जम जाए। आधा घंटा फ्रिज में रखने के बाद अब ये barfi अच्छे से सेट हो चुकी है। अब हम इसके पीस काटेंगे। आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि हमारी kalakand barfi कितनी अच्छे से सेट हुई है। सारे पीसेस काटने के बाद अब मैं आपको एक पीस निकाल कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी barfi कितनी अच्छी बनी है, कितनी मॉइस्ट बनी है और कितनी सॉफ्ट बनी है। ये barfi खाने में भी बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होती है। आप।